नमस्कार दोस्तों, आपके अपने इस YouTube channel Pravartak spoken English में मैं नीलेश आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे this, these, that and those का प्रयोग, किससे हम किस प्रकार के सेंटेंस बनाते हैं या इनका प्रयोग किस प्रकार के सेंटेंस को बोलने के लिए किया जाता है। तो this and that demonstrative pronoun के अंतर्गत आते हैं। इनका प्रयोग चीज़ों को बताने के लिए किया जाता है। जैसे कि जैसे कि हम इस प्रकार के सेंटेंस बोलते हैं कि वह गाड़ी है, यह पुस्तक है, वह टेबल पर पुस्तक है, यह सोफ़ा है, यह स्टील बॉक्स है, यह आँच का पेपर है, वे साइकिलें हैं, ये पेन है, ये अच्छी चॉकलेट है, ये घर की गाड़ी है। तो इस प्रकार से हम चीज़ों को बताने के लिए this, that, these and those का प्रयोग करते हैं। एक चीज़ हम this and this का प्रयोग करते हैं, मगर एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी होगी कि जानवरों के लिए या इंसानों के लिए हम इनका प्रयोग नहीं करते हैं, ठीक। इसके लिए हम दूसरे pronouns he, she, it, they, you वगैरह प्रोनाउंस का हम उपयोग करते हैं। This, that, these and those का प्रयोग हम जानवरों के लिए, एनिमल्स के लिए एंड मेंस या वीमेंस के लिए नहीं करते हैं। तो ये चीज़ ध्यान में रखें। सबसे पहला प्रोनाउन जो हम देख रहे हैं वो है दिस। दिस का हिंदी अर्थ होता है यह। दिस से जो सेंटेंस बनते हैं वह यह है वाले सेंटेंस होते हैं। मतलब हिंदी के वे सेंटेंस जिसमें हम किसी चीज़ के बारे में बोल रहे हैं, जैसे कि यह मोबाइल है, यह मेरा मोबाइल है, यह तुम्हारी शर्ट है, यह मेरी जगह है। जब भी हम किसी चीज़ के बारे में बोल रहे हैं जो कि यह है के रूप में होता है वह वाक्य, मतलब ऐसा वाक्य जो कि यह कुछ वस्तु का नाम और फिर है, तो उसको बनाने के लिए हम दिस का प्रयोग करते हैं। या फिर सीधे शब्दों में कहें या याद रखने के हिसाब से कि यह है, यह है वाले वाक्य को हम दिस से बनाते हैं। और एक चीज़ याद रखना है कि वहाँ पर हम वस्तुओं के बारे में बात कर रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर कुछ उदाहरण है, यह मेरा बैग है, यह पुरानी कार है, यह ताज़ा है। तो यहाँ पर हम किसी भी वस्तु के बारे में बात कर रहे हैं, यहाँ वस्तु है मेरा बैग, पुरानी कार और ताज़ा। तो ताज़ा भी हम यहाँ पर की सब्जी या किसी आइसक्रीम या मतलब किसी वस्तु या निर्जीव वस्तु की हम बात कर रहे हैं। तो यह है वाले वाक्य को हम दिस से बनाते हैं या फिर इस प्रकार वाले वाक्य को हम दिस से बनाते हैं।
तो कैसे बनाते हैं? तो वाक्य बनाने के लिए एक फार्मूला है ग्रामर के हिसाब से कि This is, उसके बाद हम ऑब्जेक्ट, जो भी चीज़ के बारे में बता रहे हैं या जो भी चीज़ है उसका इंग्लिश में बोलेंगे हम। मतलब पहले आपको This is बोलना है और फिर वस्तु के बारे में या वस्तु का नाम आपको बोलना है। जैसे कि This is और वस्तु का नाम, ये हमारा सिंपल फार्मूला हो जाएगा। हम एक सेंटेंस लेते हैं, यह पेन है। तो देखिए शुरू में यह है और आखिरी में है, मतलब यह दिस का सेंटेंस है। तो इंग्लिश में बनाने के लिए जैसे कि हमारे फॉर्मूले में दिया है कि सबसे पहले हम This is, this बोलेंगे, फिर इज़ बोलेंगे और फिर जो वस्तु है, वस्तु है यहाँ पर हमारी पेन, तो पेन को इंग्लिश में पेन ही कहते हैं, तो This is pen. तो सेंटेंस यह पेन है का इंग्लिश में हुआ This is pen. Clear? मतलब This is और फिर वस्तु का नाम पेन। नेक्स्ट एग्जाम्पल, यह लाल पेन है। तो सिंपल है, यह है का सेंटेंस है, तो दिस और इज, लाल पेन, तो लाल को बोलेंगे रेड और पेन को बोलेंगे पेन, तो रेड पेन हो जाएगा हमारा ऑब्जेक्ट। तो सेंटेंस होगा This is red pen. Next example, यह नई घड़ी है। तो यह का सेंटेंस है, नई मतलब न्यू, घड़ी मतलब वॉच, तो पहले दिस फिर is, yes new watch. Clear? Okay, now next sentence, यह तुम्हारी पुस्तक है। यह तुम्हारी पुस्तक है, तो यह है मतलब दिस और इज, तुम्हारी पुस्तक, जैसे कि हमने प्रोनाउन या पिछले वीडियो में सीखा था, तुम्हारी पुस्तक मतलब your book, तो your book, This is your book. यह मेरा है, तो यह मेरा है, तो This is mine. जब मेरा, जब कोई भी वस्तु नहीं होती है, मेरा या मेरी बुक, मेरी पेन, मेरी गाड़ी, गाड़ी, इस टाइप से ऐसा नहीं होता, केवल हम मेरा बोलते हैं तब हम इंग्लिश में उसके लिए माइन का यूज़ करते हैं। वैसे ही यह तुम्हारा है, यह तुम्हारा है, तो This is yours. तो यहाँ पर भी जब हम योर के साथ कोई सब्जेक्ट या कोई वस्तु नहीं लगाते हैं तो हम योर्स बोलते हैं ऊपर के सेंटेंस की तरह। तो ये चीज़ आपको याद रखना होगा, This is yours, this is mine. यह पुराना है, तो This is old, पुराने को हम ओल्ड कहते हैं। यह मेरी समस्या है, तो यह है और मेरी समस्या को इंग्लिश में कहेंगे my problem. तो सेंटेंस हो जाएगा yes this is my problem. क्या होगा? This is my problem.
तो ये थे दिस. अब हम देख रहे हैं दीज. तो these these का इंग्लिश या सॉरी हिंदी अर्थ होता है ये। दीज का हिंदी अर्थ होता है ये। तो ये वाले सेंटेंस जैसे कि ये है, ऐसे हिंदी के वाक्य जो कि ये है के रूप में होते हैं, उन्हें हम दीज से बनाते हैं, मतलब ये। और इंग्लिश में दीज आर, जैसे पिछले हम दिस इज बोल रहे थे तो यहाँ पर दीज और दीज के साथ लगता है आर, और फिर जो भी हम बता रहे हैं किसी वस्तु के बारे में या वस्तु का नाम वो हम कहेंगे। ठीक, तो दीज आर या ये है वाले सेंटेंस कैसे बनाते हैं, एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे ये पुरानी पुस्तकें हैं, देखिए शुरू में ये आया है और आखिरी में है आया है, तो ये है, ये है का सेंटेंस हुआ। और पुरानी पुस्तकें, पुराने को बोलते हैं हम ओल्ड, और पुस्तकें हैं बहुत सारी, उसको बोलते हैं हम बुक्स। तो एक चीज़ और ध्यान में रखनी होगी कि जब चीज़ें एक से अधिक होती है या बहुत सारी होती है, तब हम यह के बजाय वस्तु को बताने के लिए ये शब्द का प्रयोग करते हैं। क्लियर? वस्तु को बताने के लिए हम ये शब्द का प्रयोग करते हैं। तो देखिए ये है का सेंटेंस हुआ ये, इसलिए सबसे पहले आएगा दीज आर, और पुरानी के लिए ओल्ड और पुस्तकों के लिए बुक्स, जो कि हमने कहा कि हम एक से आधे पुस्तकों के बारे में बोल रहे हैं, इसलिए यहाँ पर हमने एस लगाया है, तो ओल्ड बुक्स हो गया है। तो सेंटेंस हुआ दीज आर ओल्ड बुक्स, ये पुरानी बुक्स हैं। जैसे हम बोल सकते हैं कि ये पुराने कपड़े हैं, तो these are old clothes. Next example, ये फ्री है। जैसा कि हम एक से अधिक चीज़ों के बारे में बोल रहे हैं, इसलिए हम हिंदी में ये का प्रयोग करते हैं, इसलिए ये है का सेंटेंस हुआ, इसलिए शुरू में आएगा दीज आर, और इंग्लिश में फ्री को तो फ्री कहते हैं, तो दीज आर फ्री. ये ताजे फूल है, दीज आर फ्रेश फ्लावर्स. देखिए बहुत सारे फूल की बात कर रहे थे इसलिए एस लगाया। तो एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि जब हम दीज आर या दीज वाले जो सेंटेंस बोलते हैं, तब हम ऑब्जेक्ट जो भी बोल रहे हैं उसको प्लूरल फॉर्म या बहुवचन में उपयोग करेंगे। तो दीज आर फ्रेश फ्लावर्स, ये ताजे फूल है। तो देखिए ये शुरू में है और आखिरी में है, तो दीज आर. ये मेरे जूते हैं, तो क्या हो जाएगा दीज आर माय शूज. मेरे जूते के लिए माय शूज, मेरी चप्पल होगी तो माय स्लीपर्स, मेरा बैग होगा तो माय बैग्स।
ये कठिन प्रश्न है, ये कठिन प्रश्न है। So these are tough questions या these are hard questions या these are hard problems, ऐसा भी हम बोल सकते हैं, या टफ प्रॉब्लम्स। नेक्स्ट, अगला जो हम ले रहे हैं दैट। तो दैट का हिंदी शब्द हो, अर्थ होता है वह। तो जब भी हम वस्तु के बारे में बात कर रहे हैं तब हम वह के लिए दैट का प्रयोग करते हैं या कर सकते हैं। और दैट से जो सेंटेंस बनते हैं वह है वह है, वह है ऐसा हम बोलना चाह रहे हैं तो हम दैट का प्रयोग करेंगे। और इंग्लिश में दैट के साथ हम इसका प्रयोग करेंगे, मतलब वह है वाले वाक्य बोलने के लिए इंग्लिश में हम this, that is, that is से चालू करेंगे, जैसे कि हमने पिछले दो इसमें देखा, तो उसी तरीके से हम दैट के सेंटेंस भी बनाएँगे, बट यहाँ पे दैट के साथ आपको इज का प्रयोग करना है, that is का प्रयोग करेंगे। एग्जाम्पल लेते हैं, वह मेरा घर है। तो देखिए शुरू में वह है और आखिरी में है, वह मेरा घर है। हम एक वस्तु के बारे में बात कर रहे हैं और मेरा घर को हम बोलेंगे माय होम या माय हाउस। तो वह है मतलब क्या आ जाएगा दैट इज, और मेरे घर के लिए माय हाउस, तो that is my house. Next, वह वह नई गाड़ी है, तो दैट इज न्यू बाइक. वह गंदी शर्ट है, तो दैट इज डर्टी शर्ट. वह आम का पेड़ है, वह आम का पेड़ है, तो दैट इज मैंगोज ट्री. का है यहाँ पर आम का पेड़, इसलिए यहाँ पर एपोस्ट्रोफी एस हमने यूज किया है। तो इस इस डैश को लगा के एस का मतलब होता है का, तो मैंगोज ट्री मतलब मैंगो का ट्री। तो इसी प्रकार हम यूज कर सकते हैं। जैसे रोहन का घर बोलना है तो रोहन्स होम, इस प्रकार से हम बोल सकते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं, वह तुम्हारी रुमाल है, दैट इज योर हैंकी. तुम्हारी रुमाल योर हैंकी. नेक्स्ट है दोज. दोज का मतलब होता है वे। तो जब भी हम वस्तु के बारे में बता रहे हैं और वह है, सॉरी वे है, मतलब जब हम एक से अधिक चीज़ों के बारे में बात करते हैं और हम बोलते हैं कि वे गाड़ियां हैं, वे साइकिलें हैं, वे नई साइकिलें हैं, वे पुरानी कुर्सियाँ हैं, वे लाल फूल हैं, वे ताज़े फूल हैं। जब हम एक से अधिक चीज़ों के बारे में बताते हैं, वे है करके बोलते हैं, तब उन सेंटेंस को बनाने के लिए हम दोज का प्रयोग करते हैं। और इंग्लिश में सेंटेंस प्रारंभ होता है those are. हम those are बोलेंगे शुरू में और फिर जो चीज़ बोल रहे हैं उसका नाम या उसके बारे में हम यहाँ पे बोल देंगे those are. तो क्लियर, वे ब्लैंक है वाले सेंटेंस को हम those are से बनाते हैं। वे मीठे आम हैं, वे शुरू में आ रहा है, है लास्ट में आ रहा है और हम यहाँ पर वस्तु के बारे में बता रहे हैं। वे मीठे आम हैं, तो those are, clear, sentence those are से चालू हुआ और मीठे आम को हम बोल रहे हैं स्वीट मैंगोज। क्योंकि हम एक से अधिक आम के बारे में बात कर रहे हैं इसलिए हमने हिंदी में व, आ, वे शब्द का प्रयोग किया है और इंग्लिश में जो भी हम वस्तु का बोलेंगे उसको हम बहुवचन या प्लूरल फॉर्म में बोलेंगे। तो मैंगो सिंगुलर होता है और प्लूरल बनाने के लिए ई एस लगता है। तो मैंगोज तो स्वीट मैंगोज मतलब मीठे आम। सेंटेंस हुआ these are sweet mangoes, ये मीठे आम है। वे बेकार हैं। देखो यहाँ पर वस्तु नहीं है मगर बेकार जनरली आपको पता है कि हम वस्तु के बारे में ही बात कर रहे हैं, वे बेकार हैं। तो those are useless, बेकार को हम कहते हैं यूजलेस, those are useless. वे मेरे कपड़े हैं, those are my clothes, those are my clothes. वे नीले पेन हैं, those are blue pens, those are blue pens. तो ये देखे हमने that, these, these and those. अब हम उन्हीं वाक्यों के देखेंगे नेगेटिव, मतलब नहीं वाले या नेगेटिव सेंटेंस कैसे बनाते हैं। तो is are के बाद नॉट लगाते हैं, मतलब नेगेटिव या नहीं बोलने के लिए हम is are, जहाँ पर हम सेंटेंस में यूज कर रहे थे इज और आर हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद आपको केवल नॉट लगाना है। कैसे लगाना है देखें, जैसे कि यह सही नहीं है, यह सही नहीं है, तो देखिए सेंटेंस पहचानने के लिए यह है, देखिए शुरू में यह और आखिरी में है, तो यह और बीच में हम किसी वस्तु के बारे में बोल रहे हैं या किसी चीज़ के बारे में बोल रहे हैं, तो यह है, तो यह है के रूप में सेंटेंस हुआ, मतलब यह this is वाला सेंटेंस हुआ।
तो शुरू में आ जाएगा this is this is और फिर हमने सीखा था कि इसके बाद नॉट लगाना है तो नहीं आ रहा है सेंटेंस में, इसलिए इसके बाद क्या लगाएँगे हम? नॉट और सही को इंग्लिश में कहते हैं राइट तो this is not right यह सही नहीं है। या फिर हम इसको डायरेक्ट भी बोल सकते हैं कि this is wrong clear this is wrong मतलब यह गलत है। या इसी को उल्टो बोलना है तो हम क्या बोलेंगे? This is not right next example समझते हैं। वे ताजे नहीं है तो यहाँ भी वस्तु के बारे में बात कर रहे हैं और सेंटेंस है यहाँ पर वे है वे है मतलब those क्योंकि वे का वे के लिए क्या आता है? Those और है आ, आ रहा है इसलिए क्या आएगा? आर तो those are नहीं आ रहा है सेंटेंस नेगेटिव या नकारात्मक सेंटेंस है इसलिए आर के बाद क्या लगेगा? नॉट और ताजे के लिए बोलते हैं हम फ्रेश सेंटेंस हुआ those are not fresh मतलब ये है कि आपको जो भी पॉजिटिव सेंटेंस थे उसमें बस जो हेल्पिंग वर्ब है इज़ या आर उसके बाद हम बीच में नॉट लगा देंगे तो वह नेगेटिव में बदल जाएगा। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। ये मेरी पुस्तकें नहीं है। ये मेरी पुस्तकें नहीं है। तो सेंटेंस पहले पहचानना ये है तो ये के लिए आता है दीज और है इसलिए आर तो दीज आर फिर नेगेटिव इसलिए नॉट लगा बोलेंगे आर के बाद तो दीज आर नॉट मेरी पुस्तकें के लिए माय बुक्स तो these are not my books यह तुम्हारी शर्ट नहीं है। सॉरी वह तुम्हारी शर्ट नहीं है। तो सेंटेंस है, वह है वाला और वस्तु के बारे में बोल रहे हैं। वह तुम्हारी शर्ट नहीं है। That is not your shirt that is not your shirt तो ये थे that these and this and those इसके नेगेटिव सेंटेंस भी हमने बनाना सीखा और यहाँ पर इसका कैसे उपयोग करते हैं। तो इसी की प्रैक्टिस के लिए मैं डिस्क्रिप्शन में एक प्रैक्टिस शीट्स की लिंक दे रहा हूँ, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं और पूरे सेंटेंस को ट्रांसलेट करें और अधिक से अधिक सेंटेंस अपने मन से बनाएँ और उसकी बोल बोल कर प्रैक्टिस करें। और मेरे साथ बने रहिए, सीखते रहिए और नए वीडियोस के लिए मेरे चैनल पर यहाँ पर क्लिक करके सब्सक्राइब कीजिए। पूरे चैनल देखने के लिए, चैनल के पूरे वीडियो देखने के लिए, जो कि मैं मेरे चैनल पर क्लिक कीजिए, वीडियो पर क्लिक कीजिए और मेरे पुराने नए से आखिरी तक के पूरे कोर्स के आप वीडियो देख सकते हैं। इस नए कोर्स के वीडियो देखने के लिए प्लेलिस्ट पर क्लिक कीजिए, इस पर क्लिक कीजिए और मेरे लेटेस्ट इस नए कोर्स के वीडियो आप देख सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे साथ सीखते रहिए। Thank you.